तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का जो चैप्टर नंबर फोर है, चैप्टर नंबर फोर क्या नाम है उसका, Inshaiya kya hai। तो ये जो सबक नंबर चार यानी कि चैप्टर नंबर फोर है, Inshaiya kya hai, इसका सारा Objective और Subjective क्वेश्चन आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं, यानी कि टोटल Solution होगा। इसके राइटर याद रखिएगा वज़ीर आगा है। Inshaiya kya hai नाम के चैप्टर के राइटर कौन है, वज़ीर आगा। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग Objective क्वेश्चन करेंगे, उसके बाद हम लोग Subjective क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, देखिए लिखा है मारूजी सवालात मा जवाबात, यानी कि Objective क्वेश्चन और उसके साथ साथ उसका आंसर भी दिया गया है। तो देखिए सबसे पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर ये रहा। सबसे पहला सवाल है कि Inshaiya की सिन्फ क्या है। देखिए मैं आप लोग को ऑलरेडी चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ, Inshaiya kya hai नाम का जो चैप्टर है ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर पढ़ लिए हैं ना तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग एकदम यूँ चुटकियों में दे सकते हैं, क्योंकि सारा क्वेश्चन चैप्टर से उठाया गया है। तो ज़रूर चैप्टर को पढ़ लीजिएगा, अगर पढ़े हैं तो इसका तो आंसर आप लोग दे सकते हैं। Inshaiya किसकी सिन्फ है बताइए। तो चैप्टर पढ़ा रही थी तो मैं आप लोग को बताई थी, Inshaiya जो है ना वो एक नसरी सिन्फ है, यानी कि option number C is the right answer, gym हो जाएगा। अलिफ बे जीम करके दिया गया है यहाँ पर, लेकिन आप लोग ए बी सी डी करके समझे। तो Inshaiya की सिन्फ क्या है, नसरी। Inshaiya नसरी सिन्फ है। Option number C is the right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा प्रश्न, ये भी एकदम हलवा क्वेश्चन है। वज़ीर आगा का ताल्लुक किस असनाफ से है? वज़ीर आगा क्या लिखते हैं, मतलब बताइए कौन से कैटेगरी से ये बिलोंग करते हैं? क्या ये एक Inshaiya लिखते हैं कि नज़्म लिखते हैं कि कसीदा लिखते हैं कि सवाना लिखते हैं? आप लोगों को बताई थी कि वज़ीर आगा जो है ना नक्काद के साथ साथ शायर के साथ साथ एक Inshaiya निगार भी हैं। तो फिर वज़ीर आगा क्या कहलाएंगे, Inshaiya निगार, यानी कि एक Inshaiya लिखते हैं। तो option number A is the right answer. Wazir Agha का ताल्लुक किस असनाफ से है, तो Inshaiya से है। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल, वज़ीर आगा की किताब का नाम बताएं। वज़ीर आगा की किताब का नाम, ढेर सारी किताब का नाम मैं आप लोगों को बताई थी जब चैप्टर पढ़ा रही थी, तो उसी में से एक है तख्लीक़ अमल, यानी कि ऑप्शन नंबर ए हो गया सही जवाब। Next question on the screen है चार नंबर सवाल कि वज़ीर आगा की किताब लफ्ज़ों की छागल क्या है, बताइए। वज़ीर आगा की जो किताब है लफ्ज़ों की छागल, ये क्या है? ऑप्शन ए में है अदबियात, बी में है कुल्लियात, सी में है तख्लीक़ात और डी में है किताबियात। तो ये एक कुल्लियात है। सही जवाब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है बे, यानी कि option number B is the right answer, कुल्लियात। पाँच नंबर क्वेश्चन कि Inshaiya किस मोड़ की पैदावार है? Inshaiya जो है ना वो शगुफ्ता मोड़ की पैदावार है, याद रखिएगा ये क्वेश्चन पूछा गया था, इंपॉर्टेंट समझते हुए। सारा क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट है, एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है, सारे क्वेश्चन का आंसर याद कर लेना है। ठीक है, सिक्स नंबर सवाल कि वज़ीर आगा की पैदाइश कब हुई, बताइए। ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ बीस, बी में उन्नीस सौ इक्कीस, सी में है उन्नीस सौ बाईस और डी में उन्नीस सौ तेईस। सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1922। वज़ीर आगा की पैदाइश कहाँ हुई? तो पाकिस्तान के सरगोधा के वज़ीर कोट में। तो option number D is the right answer, Pakistan के सरगोधा में। ठीक है, 8 नंबर सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है कि वज़ीर आगा ने किस मौजू पर पीएचडी की है? तो वज़ीर आगा जो है वो तंज़ व मज़ाह पर पीएचडी की डिग्री हासिल किए थे। ठीक है, option number D is the right answer. यहाँ पर तंज़ व मज़ाह दिया है तो आप लोग इसी को टिक करेंगे। ठीक, अगला सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर है कि इक्तिसाब के मानी बताएं। इक्तिसाब का मानी क्या होता है? तो ऑप्शन नंबर डी में देखिए लिखा हुआ है ज़ाती मेहनत से हासिल करना। Option number D is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, अबलाग के मानी क्या है? अबलाग का मानी होता है पहचानना। ऑप्शन नंबर ए हो गया बिल्कुल सही जवाब। क्वेश्चन नंबर 11 कि इंसान की आखिरी हिजरत कौन सी है? देखिए ये जो अगला चैप्टर है, अभी चैप्टर नंबर 5 नहीं पढ़ाई हूँ, चैप्टर नंबर 4 ही तक आप लोग पढ़े हैं और इस वीडियो में मैं आप लोगों को अभी चैप्टर नंबर 4 का ही क्वेश्चन आंसर करा रही हूँ। लेकिन ये जो क्वेश्चन पूछा गया है ना, ये चैप्टर नंबर 5 से पूछ दिया गया है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, इसका आंसर आप लोग देख लीजिए क्या हो जाएगा। इंसान की आखिरी हिजरत होती है अब्दी सफ़र, यानी कि अलिफ। Option number A is the right answer. ये मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ाऊंगी फिर Objective कराऊंगी तो समझ में आएगा। अभी आप लोग चैप्टर पढ़े नहीं हैं, कोई बात नहीं है, Objective देख लीजिए। चैप्टर नंबर अगले चैप्टर से पूछ दिया है, कभी कभी गलती से हो जाता है मिस्टेक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। 12 नंबर सवाल कि अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कब हुई? तो अहमद जमाल पाशा की पैदाइश हुई थी, देखिए अभी आप लोग अहमद जमाल पाशा के बारे में नहीं पढ़े हैं ना, ये चैप्टर नंबर 5 जो है ना, चैप्टर नंबर 5 का नाम है हिजरत, और हिजरत नाम के चैप्टर के राइटर है अहमद जमाल पाशा, इस जो कि ये मैं चैप्टर अभी पढ़ाई नहीं हूँ, इसके नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ, लेकिन इसमें क्वेश्चन पूछ दिया है गलती से। चलिए, तो अहमद जमाल पाशा की पैदाइश हुई थी 1929। Option number C is the right answer. Objective देख लीजिए, बाकी नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ लीजिएगा, और उसके बाद से उसके अगले वीडियो में चैप्टर नंबर 5 का भी Objective कराऊंगी, आप लोग टेंशन नहीं लीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर 13 कि अहमद जमाल पाशा की पैदाइश कहाँ हुई? तो इलाहाबाद में हुई थी। Option number B is the right answer. Ahmad Jamal Pasha के वालिद कौन थे? तो उनके वालिद का नाम था शजाअत हुसैन। Option number B. फटाफट आगे बढ़ते हैं। अहमद जमाल पाशा ने किस यूनिवर्सिटी से एमए किया? तो Aligarh Muslim University, option number D में है। फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिजरत का ताल्लुक किस सिन्फ़ अदब से है? तो हिजरत जो है ना वो एक Inshaiya है। ठीक, बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है? ये सारा क्वेश्चन चैप्टर नंबर 5 से पूछा जा रहा है, टेंशन नहीं लीजिए। नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को जो चैप्टर नंबर 5 है वो एकदम अच्छे से पढ़ा दूंगी। बस आप लोग यहाँ पर Objective दे दिया है तो इसका आंसर देख लीजिए। बंजारों को और किस नाम से जाना जाता है? तो खाना बदोश। Option number B is the right answer. अगला सवाल कि हर मुल्क मुल्क मास्त से क्या मुराद है? हर मुल्क मुल्क मास्त से मुराद होता है, मतलब होता है हर मुल्क हमारा मुल्क है, यानी कि option number A is the right answer. हर मुल्क मुल्क मास्त का मतलब होता है हर मुल्क हमारा मुल्क है। ठीक है, Inshaiya हिजरत में कितने मुल्कों का नाम आया है? तो इसमें आया है 3। ऑप्शन नंबर जी जीम, यानी कि option number C is the right answer. जन्नत से किसे हुक्म सफ़र हुआ? तो आदम अलैहिस्सलाम को हुआ था। ये सारा चीज़ आप लोगों को मैं बता दूंगी अगले वीडियो में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 कि वज़ीर आगा ने माहनामा अवध पंच कहाँ से इजरा किया? तो वज़ीर आगा का जो माहनामा था, मंथली मैगजीन अवध पंच, उसका इजरा किए थे वो लखनऊ से। Option number C is the right answer. अगला सवाल कि वज़ीर आगा किस कॉलेज में प्रोफेसर हुए? तो वो ज़किया आफाक इस्लामिया कॉलेज सिवान में प्रोफेसर हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, वज़ीर आगा का इंतकाल कब हुआ? तो वज़ीर आगा का इंतकाल हो गया था 28 सितंबर 1987 में। ऑप्शन नंबर सी हो गया इसका सही जवाब। आगे बढ़ते हैं फटाफट। मिला नसीरुद्दीन के लतीफ़े किसने तहरीर किए? तो अहमद जमाल पाशा, इसका ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। 25 नंबर सवाल जो कि लास्ट सवाल है, रोज़ आफरीन्स का मानी क्या है? तो पैदाइश का दिन, ऑप्शन नंबर ए इसका भी हो जाएगा राइट आंसर। चलिए, तो यहाँ पर हो जाता है आप लोगों का objective question complete. Objective question जो है ना यहाँ पर कंप्लीट हो गया। अब स्टार्ट हो रहा है subjective question, very short type question. Subjective question में हम लोग देख रहे हैं। तो देखिए, Inshaiya शेरी सिन्फ है या नसरी? तो Inshaiya जो है ना नसरी सिन्फ है। क्या Inshaiya को दूसरे असनाफ़ अदब से उसका गैर रस्मी तरीक़ाकार मुमय्यज़ करता है? ये मैं आप लोग को पढ़ाई थी, बोली भी थी कि बोल दीजिएगा जी हाँ मुमय्यज़ करता है। गैर रस्मी तरीक़ेकार ही Inshaiya को दूसरे असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करता है। वज़ीर आगा का ताल्लुक़ किन किन अदबी असनाफ़ से है? तीनों के नाम लिखिए। तो वज़ीर आगा का ताल्लुक़ जो है ना तनकीद से है, यानी कि तनकीद लिखा करते हैं, इसीलिए तो उनको नक्काद कहा गया है ना। और Inshaiya भी लिखते हैं और नज़्म निगारी से भी है, ठीक है। क्या Inshaiya निगार का मकसद जिद्दत तराज़ी है? तो Inshaiya निगार का मकसद जो है ना वो जिद्दत तराज़ी नहीं है। Inshaiya की इम्तियाज़ी सूरत किसके रहीन मिन्नत है? तो खुशगवार ताज़गी की रहीन मिन्नत है। वज़ीर आगा की किताबों, तीन किताबों के नाम लिखिए। तो उर्दू अदब में तंज़ व मज़ाह, उर्दू शायरी का मजाज़, नज़्म जदीद की करवटें, तीन किताबों के नाम लिख दिया गया है। क्या Inshaiya शगुफ्ता मोड़ की पैदावार है? जी हाँ। क्या Inshaiya दूसरे असनाफ से अपने इख्तियार के बायस अलहदा नज़र आता है? तो हाँ, अलहदा नज़र आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर शॉर्ट टाइप क्वेश्चन है और उसका आंसर तो ऑलरेडी लिखा हुआ है। तो देखिए, सबसे पहला सवाल कि Inshaiya मजमून में, Inshaiya और मजमून में क्या फ़र्क है बताएं। तो देखिए, Inshaiya और मजमून में बुनियादी फ़र्क यह है कि आम तौर से नसरी अदब में पेश किए जाने वाले तमाम बातों को मजमून के ज़ुमरे में रखा जाता है। आम तौर से नसरी अदब में हम जो कुछ भी लिख देते हैं किसी भी टॉपिक के ऊपर, जितनी भी चीज़ों को हम लिख देते हैं, तमाम बातों को मजमून के ज़ुमरे में रखा जाता है। लेकिन Inshaiya मजमून ही की एक किस्म है।
Inshaiya जो है ना वो मजमून यानी कि निबंध ही का एक टाइप है, लेकिन ऐसा मजमून नहीं जिस पर मुरासला होने का असर कायम हो जाए। जिस तरह रुदाद, खाका, रपुताज, सवाना, हयात, मकाला और मुरासला मजमून की मुख्तलिफ़ शक्लें हैं, Inshaiya भी नसरी तहरीर की एक मुनफरद शक्ल है जिसकी अपनी एक सिनफ़ी हैसियत है। इसलिए Inshaiya को मजमून नहीं समझना चाहिए बल्कि मजमून की एक किस्म समझना चाहिए। तो इस तरह आप लोग को आंसर लिख देना है। अगला सवाल देखिए, दूसरा क्वेश्चन है कि Inshaiya निगार को दौरान तख्लीक कैसी आज़ादी मयस्सर होती है। तो मैं आप लोग को बताई थी, चैप्टर पढ़ा रही थी तो Inshaiya निगार यानी कि Inshaiya जो लिखने वाला है उसको कैसी आज़ादी मिली रहती है कि वो अपने उन्वान यानी कि टाइटल को छोड़कर दूसरे जगह जा सकता है, कुत्ते बिल्ली वगैरह के बारे में लिख सकता है, बातें कर सकता है, लेकिन वापस लौट कर आना पड़ेगा उसको उन्वान यानी कि टाइटल पर ही। तो वही जवाब में लिखा है कि Inshaiya निगार का फ़न तंज़ व मज़ाह के दरमियान का रास्ता है, यानी कि तंज़ अगर फ़राज़ का रास्ता है तो मिजाज नसीब का रास्ता है, और Inshaiya निगार इन दोनों के दरमियान यानी मुस्तह मकाम पर है। इसीलिए एक Inshaiya निगार हमेशा सतह ज़मीन पर चलता है, लेकिन उसको इस कदर आज़ादी हासिल होती है कि वह Inshaiya लिखने के दौरान कभी फ़राज़ की तरफ उठता है और कभी नशीब की तरफ झुकता है, लेकिन ऐसा वक्ती ऐसा वक्ती तौर पर होता है। Inshaiya निगारी थोड़ी देर के लिए फ़राज़ की तरफ भी जाता है और नशीब की तरफ भी ज़रूर जाता है, फिर फ़ौरन अपने मकसद की तरफ लौट जाता है। मतलब यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि Inshaiya निगार जो है ना वो ज़मीन पर चलता है, उसको ज़मीन पर ही चलना रहता है, यानी कि जो जो उसका उन्वान है, टाइटल है, जिस मुद्दे पर, जिस टॉपिक पर वो Inshaiya लिख रहा है उस पर उसको लिखना है, यानी कि ज़मीन पर वो चलता है, लेकिन उसको ऐसी आज़ादी मिली रहती है कि उस ज़मीन को छोड़कर आसमान में भी उड़ सकता है, फिर ज़मीन पर भी आ सकता है, यानी कि उस टॉपिक को छोड़कर किसी और टॉपिक के बारे में बात कर सकता है, पेड़ पौधे, घर द्वार के बारे में बात कर सकता है, लेकिन वापस उसे लौट कर ज़मीन पर ही आना रहता है, यानी कि वापस लौट कर उसे उन्वान टाइटल पर ही आना रहता है। तो वही बात यहाँ पर लिखा गया है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा, और चैप्टर पढ़े तो और जल्दी आप लोगों को समझ में आया होगा। देखिए तीसरा सवाल कि Inshaiya का खालिक किस शख्स की तरह होता है, Inshaiya का लिखने वाला जो होता है ना वो किस शख्स, किस व्यक्ति की तरह होता है। तो देखिए आंसर में लिखा हुआ है कि Inshaiya के खालिक का काम तस्वीर का दूसरा रुख पेश करना है और हमें आदत और तकरार के घेरे से एक लम्हा के लिए आज़ादी दिलाना है, ताकि हम गैर जानदार तरीके से ज़िंदगी के रोशन और तारीक दोनों पहलुओं का बखूबी जायज़ा ले सकें। Inshaiya के खालिक का मिसाल एक गैर मुल्की सयाह की तरह है, जिसकी जिस तरह एक सयाह को नए मुल्क की बहुत सी ऐसी अनोखी बातें फ़ौरन मालूम हो जाती है जो अहल वतन के नज़रों से ओझल रहती है, इस तरह एक Inshaiya लिखने वाला ज़िंदगी के आम मज़ाहिर के इन ता, उन ताज़ा पहलुओं को फ़ौरन देख लेता है जो ज़िंदगी में सतही दिलचस्पी के बाद एक आम इंसान की नज़रों से ओझल रहते हैं। तो इस तरह आप लोग का आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं फटाफट। Inshaiya का जो खालिक है वो उस शख्स की तरह होता है जो अपना आ, मतलब काम से छुट्टी से, अपने काम से छुट्टी मिलने के बाद जब घर लौटता है, अपने दफ्तर से छुट्टी मिलने के बाद घर लौटता है तो अपना चुस्त सा लिबास उतार कर ढीला ढाला कपड़ा पहन लेता है और तब Inshaiya की तख्लीक करता है। ये भी बात आप लोग जोड़ सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अपने हिसाब से आप लोग लिख भी सकते हैं, ज़रूरी नहीं कि जो इसमें लिखा है उसी तरह आप लोग लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल देखिए, Inshaiya में अदम तकमील ऐब है या हुनर, वाज़ह कीजिए। Inshaiya में जो अदम तकमील होता है यानी कि अधूरापन, वो Inshaiya का ऐब है या फिर हुनर, ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि अदम तकमील Inshaiya में एक हुनर है, बल्कि Inshaiya की एक इम्तियाज़ी खसूसियत है। अदम तकमील जो होता है ना, अधूरापन, वो Inshaiya का एक हुनर है, बल्कि आप यूँ कह सकते हैं कि ये एक इम्तियाज़ी खसूसियत है। Inshaiya में मौजू की मरकज़ियत तो कायम रहती है, लेकिन उस मरकज़ियत का सहारा लेकर Inshaiya निगार बहुत सी ऐसी बातें भी कह देता है जिनका मौजू से कोई गहरा ताल्लुक नहीं होता। Inshaiya का हाल यह है कि उसमें मौजू के सिर्फ अनोखे पहलू को पेश कर दिया जाता है, इसके बह-, उसके बहुत से दूसरे पहलू नशना और नामुकम्मल हालात में रह जाते हैं। Inshaiya निगार का मकसद सिर्फ इतना रहता है कि आपको गौर करने पर मजबूर कर देता है कि आप Inshaiya में बिखरे हुए बहुत से इशारात पर गौर फरमाएँ। तो ये हो गया आंसर। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वह मरकज़ी नुक्ता क्या है जिस पर Inshaiya निगार हर बार लौटता है। Inshaiya लिखने वाला जो है ना, बताना है कि वो कौन सा मरकज़ी नुक्ता है जिस पर हर बार वो लौटता है, उसको लौटना ही पड़ता है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि एक Inshaiya निगार अपने कारी से एक हमवार सतह पर महव गुफ्तगू होता है। यह सही है कि तंज़ व मज़ाक का इस्तेमाल Inshaiya निगार के लिए शज़र ममनुआ नहीं है और वह अपने मरकज़ी नुक्ते यानी हमवार सतह से लम्हा भर के लिए ऊपर और नीचे भी जाता है, ताहम वह हर बार अपने मरकज़ी नुक्ते की तरफ ज़रूर लौट आता है। दूसरी तरफ तंज़ तंज़ निगार फराज के नुक्ते से एकदम नीचे उतर आता है, नीचे उतरता है और मिजाज निगार मज़ाह निगार सॉरी मज़ाह निगार नशीब के नुक्ते से एक कदम ऊपर नहीं जाता। लेकिन Inshaiya निगार निस्बतन आज़ाद होता है, निस्बतन आज़ाद है और दोनों इतराफ़ में आ जा सकता है, लेकिन थोड़ी देर के लिए फिर फ़ौरन अपने मरकज़ी नुक्ते यानी हमवार सतह पर लौट आता है। तो देखिए वो मरकज़ी नुक्ता है उन्वान यानी कि टाइटल। जो Inshaiya निगार है ना, वो अपने उन्वान को छोड़कर कहीं दूसरे जगह जा सकता है, किसी दूसरे टॉपिक के बारे में बात कर सकता है, आसमान में उड़ सकता है, लेकिन उसको वापस लौट कर आना पड़ता है अपने उन्वान यानी कि टाइटल के ऊपर। यही है मरकज़ी नुक्ता। ठीक है, तो ये इस तरह आप लोग को आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं, अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोग का तवील सवालात यानी कि लॉन्ग टाइप क्वेश्चन, जिसका जो कि पाँच नंबर का पूछा जाता है। तो इसका आंसर तो लंबा लंबा होगा। चलिए देखते हैं। सबसे पहला सवाल कि वज़ीर आगा ने Inshaiya के लिए किन बातों को ज़रूरी करार दिया है। वज़ीर आगा जो है ना, Inshaiya लिखने के लिए कौन सी बातें को, कौन सी बातों को ज़रूरी करार दिए हैं, यानी कि कौन सी बात बताए हैं जो कि Inshaiya में एकदम रहना ज़रूरी ही है।
तो देखिए जवाब में लिखा है, वज़ीर आगा ने अपने मजमून Inshaiya के ज़रिए Inshaiya के खद व खाल और हुदूद मुतय्यन करने की कामयाब कोशिश की है और Inshaiya की जामा तारीफ़ करने से क़ब्ल उन्होंने उन दुश्वारियों का भी जिक्र किया है जो Inshaiya की तारीफ़ की राह में हायल है। चुनांचा वज़ीर आगा फरमाते हैं कि जिस तरह अफसाना या नावल के लवाज़मत को मारूज़ी अंदाज़ में पेश किया जाता है, Inshaiya के लिए वह तरीक़ेकार मुमकिन नहीं है। इसीलिए मजमून निगार Inshaiya में एक साथ कई बातों की निशानदही किया है। ये आप लोग आंसर लिखेंगे। और बोला जा रहा है ना, यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया है कि Inshaiya में किन बातों को ज़रूरी करार दिए हैं वज़ीर आगा, तो ये 5 नंबर का है तो थोड़ा लंबा आप लोगों को लिखना ही होगा। और देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि अच्छे Inshaiya में अदम तकमीलात, इख्तसार, ताज़गी, जिद्दत तराज़ी और खुशगवार सादगी जैसे अनासुर की आमेजिश लाज़मी तौर पर होनी चाहिए। मतलब वज़ीर आगा जो है ना वो Inshaiya में जो ज़रूरी बातें बताए हैं कि Inshaiya में ये ये चीज़ें होनी चाहिए, उसमें ये है अदम तकमीलात, इख्तसार, ताज़गी, जिद्दत तराज़ी और खुशगवार सादगी, ये सारा जो खूबी है Inshaiya में रहनी चाहिए। अगर ये सारी बातें, ये सारी खूबियाँ Inshaiya में नहीं रहती है तो समझिए कि वो Inshaiya एकदम फ्लॉप है। तो ये सारा चीज़ होना चाहिए Inshaiya में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, देखिए दूसरा सवाल कि Inshaiya में ताज़गी से क्या मुराद है या कैसे Inshaiya का अहम अंसर बनता है। Inshaiya में ताज़गी से क्या मुराद है, ये मैं आप लोग को पढ़ाई हूँ, पढ़े होंगे तो समझ जा समझ भी गए होंगे। और देखिए जवाब में लिखा गया है, इसको भी आप लोग समझ सकते हैं एकदम आसानी से। ताज़गी, एक मिनट रुक जाइए, हाँ, ताज़गी Inshaiya का अहम तरीन अंसर है। यह एक ऐसी खसूसियत है जिसके बगैर कोई भी अदबी फ़न पारा तरक्की के आला मदारिज तक नहीं पहुंच सकता। लेकिन Inshaiya ही ऐसा सिन्फ़ है जिसमें ताज़गी का मुज़ाहरा सबसे ज़्यादा होता है, बल्कि Inshaiya में ताज़गी की कमी उसको अपने मयार से अपने मयार से नीचे गिरा देती है। ताज़गी से मुराद सिर्फ इजहार व अबलाग की ताज़गी नहीं है, इस कदर ताज़िया ताज़गी तो Inshaiya में रहती ही है। ताज़गी से असल मुराद मौजू और नुक्ता नज़र का वह अनोखापन है जो कारी को ज़िंदगी की यकसानियत और ठहराव से ऊपर उठाकर माहौल का मा, माहौल का जसर जसर नो जायज़ा लेने पर मजबूर कर दे। आम तौर पर हम लोग अब ज़िंदगी के मुज़ाहरा को रोज़ाना देखते देखते उसके उस कदर आदी हो जाते हैं उसके इस कदर आदी हो जाते हैं कि हमें उनके मुतवज्जह करने के करने से पहले अनोखे पहलू नज़र ही नहीं आते। यहाँ पर बोला जा रहा है वही बात कि Inshaiya में ताज़गी का मतलब ये होता है, वैसे तो Inshaiya में ताज़गी रहती है क्योंकि Inshaiya में नए नए लफ्ज़ का यूज़ किया जाता है, ठीक है, लेकिन इन मतलब ताज़गी से मुराद यह है, असल आप बोल सकते हैं मुराद, असल मुराद ये है कि मौजू और नुक्ता नज़र का वह अनो, अनोख अनोखापन है। यानी कि Inshaiya में ताज़गी से मुराद यह है, असल मुराद यह है कि Inshaiya में ताज़गी मतलब नई बात होनी चाहिए जो कारी यानी कि पढ़ने वाला जो है ना वो पहले से नहीं जानता हो, उसको नई बात सीखने को मिले, नई बात जानने को मिले, यही है यही है ताज़गी जो कि Inshaiya में रहनी चाहिए। अगर इसी ताज़गी में कमी आती है ना तो समझिए कि Inshaiya उतना अच्छा नहीं है। तो Inshaiya का अच्छा होना बेहतर होने के लिए ज़रूरी है कि उसमें ताज़गी भरपूर हो, यानी कि नई नई बात लिखा जाए लिखा गया हो, तब Inshaiya जो है ना वो एक अच्छा Inshaiya कहलाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल कि Inshaiya में मज़ाह की क्या अहमियत है, वाज़ा कीजिए।
मज़ाह का अंसर Inshaiya के लिए एक असनाफ़ी खसूसियत है। मज़ाह, तंज़ मज़ाह यानी कि आप बोल सकते हैं कमेंट, हंसी मजाक थोड़ा रहना चाहिए Inshaiya में। तो वही बोला जा रहा है कि मज़ाह का अंसर Inshaiya के लिए एक इस्नाफ़ी खसूसियत है, यानी मज़ाह Inshaiya के लिए लाजमी अंसर नहीं है। चुनांचा मशरती अदबियात में बहुत से Inshaiya हमें ऐसे भी मिलेंगे जिनमें ख़याल और असलूब की ताज़गी ही सब कुछ है और मज़ाह का अंसर भी नहीं है, लेकिन Inshaiya आला दर्जा का है। फिर भी यह नुक्ता काबिल गौर है कि जिस Inshaiya में तंज़ मज़ाह का अंसर नुमाया तौर पर रहता है उस Inshaiya का मिजाज ही बदल जाता है और Inshaiya निगार इंकशाफ ज़ात के अमल को छोड़कर थोड़ी देर के लिए एक मस्खरा के तरीके को अपना लेता है। वही बात बोला गया है कि Inshaiya में वो जो तंज़ मज़ाह है वो थोड़ा रहना चाहिए, तभी तो Inshaiya आप बोल सकते हैं कि यूनिक टाइप का दिखाई देता है, Inshaiya को पढ़ने में मज़ा भी आता है। तंज़ मज़ाह यानी कि हंसी मजाक थोड़ी सी होनी चाहिए। अब एक अहम सवाल यह है कि तंज़ की पैदाइश कहाँ से हुई। तंज़ दरअसल ज़िंदगी के नाहमवारियों से पैदा होती है और तंज़ निगारा तंज़ निगार उन नाहमवारियों से ऊपर उठकर बुलंदी से आपको मुखातिब कराता है, जबकि मज़ाह का मामला उसके बरक्स है। मज़ाह निगार ज़िंदगी की अमूमी सतह से नशीब में उतरता है और वहाँ से आपको मुखातिब कराता है। तो ये लंबा चौड़ा आप लोग लिख सकते हैं, इसको आप लोग छोटा भी कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। चार नंबर क्वेश्चन कि दर्ज ज़ैल में इक़्तिबास का सियाक़ और सबाक़ के हवाले से तशरीह कीजिए। ये इक़्तिबास यानी कि टुकड़ा दे दिया गया है, Inshaiya kya hai नाम का जो चैप्टर है ना, उसी चैप्टर का एक टुकड़ा यहाँ पर दे दिया गया है और इसी का आप लोग को तशरीह करना है सियाक़ और सबाक़ के हवाले से, यानी कि आगे पीछे इसको पढ़िए और इसको समझिए कि इसमें क्या बताया गया है और चैप्टर से उठाया गया है ना, जहाँ पर ये बात लिखा गया है उसके आगे पीछे क्या बताया गया है, उन सभी बातों को सोच समझकर आप लोगों को लंबा चौड़ा लिखकर तशरीह कर देना है। तो देखिए ये इक़्तिबास है क्या। Inshaiya की इम्तियाज़ी खसूसियत यह है कि उसमें मौज़ू की मरकज़ियत तो कायम रहती है, लेकिन उस मरकज़ियत का सहारा लेकर बहुत सी ऐसी बातें भी कह दी कह दी जाती है जिनका मौजू से कोई गहरा ताल्लुक नहीं होता। ये उठाया गया है Inshaiya kya hai नाम के चैप्टर से। अब इसका तशरीह आप लोगों को करना है सियाक़ व सबाक़ के हवाले से। तो देखिए तशरीह यहाँ पर किया गया है कि पेश नज़र इक़्तिबास मशहूर नाक़द और Inshaiya निगार वज़ीर आगा के ज़ेर इंसाब मज़मून Inshaiya kya hai से माख़ूज़ है। इस इक़्तिबास में मज़मून निगार ने Inshaiya की इम्तियाज़ी खसूसियत बयान करते हुए कहा है कि एक मकाले की बनस्बत Inshaiya का ढांचा ज़्यादा लची ज़्यादा लचकदार होता है और इसके इसमें मकाले की संगलाखी कैफियत मौजूद हो, नहीं होती है। इसके अलावा Inshaiya में एक मरकज़ी ख़्याल के बावस्फ़ दलाइल का कोई बाज़ाब्ता सिलसिला कायम नहीं किया जा सकता और Inshaiya के मुताला के बाद यह महसूस होता है कि Inshaiya निगार ने मौजू को मौजू के सिर्फ उन पहलुओं को उजागर किया है जो उसके शख्सी रद्द अमल से असर पज़ीर थे और जिनकी मुनफ़रद कैफियत का तकाज़ा यह था कि Inshaiya निगार उनको कारी तक पहुँचाने पहुँचाने की कोशिश करता है। तो ये आप लोगों को लंबा चौड़ा लिख देना है। अब यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का कवायद यानी कि उर्दू ग्रामर का क्वेश्चन। आप लोग के बुक में देता है ग्रामर का क्वेश्चन, वही उसी का आंसर है ये। देखिए सबसे पहला सवाल है कि खाली जगह को, ये जो खाली जगह है ना, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ब्रैकेट में दिया गया है दो वर्ड, इसमें से कोई एक वर्ड भरा जाएगा, एक कोई शब्द यहाँ पर रहेगा। तो यही खाली जगह को आप लोग को भरना है इस ब्रैकेट में से कोई एक वर्ड को उठाकर जो सूटेबल वर्ड है, ठीक है। तो मकाले की बेनस्बत Inshaiya का ढांचा गठा हुआ होता है कि लचीला होता है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा लचीला। यहाँ पर क्या भरा जाएगा? लचीला, ठीक है, ये गठा हुआ नहीं होगा। मकाले की बेनस्बत Inshaiya का ढांचा लचीला होता है, ठीक है, ये हो गया इसका जवाब। अब देखिए बी में है, बे में Inshaiya और गज़ल की एक शेर में, Inshaiya और गज़ल के एक शेर में गहरे मुमासलत की मुखालफत, बताइए इन दोनों में क्या होगा? मुमासलत की मुखालफत, तो इसका सही जवाब हो जाएगा मुमासलत, मुमासलत का एहसास होता है, ठीक है। Inshaiya निगार गैर रस्मी तरीक़ेकार इख्तियार करता है, यहाँ पर गैर रस्मी हो जाएगा। Inshaiya की सिफत जो है ना शगुफ्ता मोड़ की पैदावार होती है, यहाँ पर हो जाएगा शगुफ्ता। ये हो गया आंसर। अब देखिए दूसरा सवाल है कि दर्ज ज़ैल अल्फाज की जिनसियत ज़ाहिर करते हुए जुमले बनाएं। यहाँ पर कुछ अल्फाज दिए गए हैं, लफ्ज़ जिनका जिनसियत ज़ाहिर करना है, यानी कि बताना है कि ये लफ्ज़ मुज़क्कर है कि मुअन्नस है, जुमले में इस्तेमाल करके, यानी कि सेंटेंस में यूज़ करके। तो देखिए सबसे पहला लफ्ज़ है हैयत। हैयत जो है ना ये एक मुअन्नस लफ्ज़ है, यानी कि ये एक स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है। तुम्हारी हैयत काले दिल है। मजमून ये एक मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग है। मेरा मजमून शाये हो गया, ऐसा आप लोग थोड़ा ना सुने होंगे, मेरी मजमून शाये हो गई, नहीं, मेरा मजमून शाये हो गया यानी कि प्रकाशित हो गया। तो मजमून क्या है? मुज़क्कर यानी कि पुल्लिंग। आज़ादी जो है ना ये मुअन्नस है यानी कि स्त्रीलिंग है, तुम्हें आज़ादी मिल गई। सिर्फ ये मुज़क्कर है। लिबास मुज़क्कर, हुक्का मुज़क्कर, Inshaiya मुज़क्कर, और इसको यहाँ पर सेंटेंस में यूज़ कर दिया गया है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा सवाल कि मंदरजा ज़ैल वाहिद अल्फाज से जमा बनाइए। यहाँ पर वाहिद यानी कि सिंगुलर, एक वचन शब्द दे दिया गया है और इसका बहुवचन आप लोगों को बता, बताना है यानी कि लिखना है। हद है, हद एक शब्द है जो कि क्या है, वाहिद यानी कि सिंगुलर वर्ड है, एक वचन है, इसका बहुवचन हो जाएगा हुदूद। ज़ाब्ता ये भी सिंगुलर है, इसका प्लूरल हो जाएगा जवाबत, जवाबत। सूरत का सौर, नुक्स का नकूस, मजहर का मज़ाहर। तो ये हो गया आंसर। फटाफट आगे बढ़ते हैं। चार नंबर सवाल कि दर्ज ज़ैल अल्फाज की ज़िद बताइए। ज़िद यानी कि उल्टा अर्थ रखने वाला शब्द बताना है। ताज़ा का हो जाएगा बासी, हुस्न का हो जाएगा आ, क्या, हुस्न का क़बह, और अर्ज़ का समा, रोशन का तारीख, कुफ्र का ईमान, तरक्की का तंज़ली। यहाँ पर ऐसे क्यों दिया गया है? अच्छा, तरक्की का तंज़ली। चलिए आगे बढ़िए। अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है कि मंदरजा ज़ैल अल्फाज के मुतरादिफ लिखिए। यहाँ पर कुछ ऐसे लफ्ज़ दिए गए हैं जिनका आप लोगों को मुतरादिफ लफ्ज़ बताना है, यानी कि एक समान अर्थ रखने वाला शब्द बताना है। पहला शब्द है सूरत। सूरत का एक समान अर्थ रखने वाला लफ्ज़ यानी कि मुतरादिफ क्या हो जाएगा? शक्ल। सूरत बोलिए फिर शक्ल बोलिए, बातें की है। तारीख का अंधेरा यानी कि तारीख बोलिए फिर अंधेरा बोलिए, बातें की है। लादा का अलग, ढांचा का बनावट, सयाह का सहरागर्द। तो ये हो गया आप लोग का आंसर। और यहाँ पर हो जाता है आप लोगों का Objective प्लस Subjective दोनों क्वेश्चन कंप्लीट आप लोगों का। टोटल Solution आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को करा दी। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट में लिखकर पूछ सकते हैं, हो सकेगा तो मैं अगले वीडियो में कंफ्यूजन क्लियर कर दूंगी। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई आज के इस वीडियो में सारा क्वेश्चन आंसर समझ में आया, और मतलब इन सभी क्वेश्चन का आंसर, मतलब लगभग क्वेश्चन का आंसर आप लोग जानते होंगे क्योंकि सारा क्वेश्चन जो है ना चैप्टर से उठाया गया और चैप्टर में आप लोग ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ। अगर नहीं पढ़े तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। तो जो कुछ भी मैं आप लोग को समझाई समझ में आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए फटाफट, लाइक फटाफट कर दें, शेयर कर दें अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो, और उसके साथ साथ चैनल पर अगर आप लोग नए आए हुए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।